हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम jumbled को फास्ट और एक्यूरेसी से कैसे सॉल्व करना है ये सीखेंगे कि ऐसा भी jumbled हो, छोटा हो, लंबा हो, बड़ा हो, लेंदी हो, उसको देख के घबराना नहीं है, उसको नियॉन अप्रोच से नियॉन लिंक को फाइंड करते हुए कैसे चुटकियों में सॉल्व करना है ये आज सीखेंगे। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। स्मार्ट बनना है, क्या करना है? देखो बच्चे इसको देखकर घबरा गए कि मैम बहुत बड़ा है, लेंदी था, हमें उसका मीनिंग समझ नहीं आया, फिर हम गलत आंसर पे कर गए, किसी ने स्किप कर दिया। ऐसे नहीं करना बच्चे, स्मार्ट बनना है, नियॉन अप्रोच से सीखना है, नियॉन लिंक फाइंड करने थे। कैसे? देखो सबसे पहले आपको देखना था कि यहाँ जो सीक्वेंस है वो किस किस से स्टार्ट हो रही है। दो ही ऑप्शन है जिससे सीक्वेंस स्टार्ट हो रही है, ठीक है, या तो ए और या सी। क्लियर? सबसे पहले इन्हीं को देख लेते हैं। सी में बोला है the lad, यानी किसी लड़के की बात हुई है, यंग लड़का। अब फॉर ही, ही क्या है? प्रोनाउन है, यानी ये किसी न किसी नाउन के लिए आया है जिसका जिक्र पहले होना चाहिए और जिसका जिक्र नहीं हुआ अगर हम सी से स्टार्ट करेंगे। पहली चीज। आगे पढ़ो, was only a lad being but 16 years of age was not sorry at their departure. Their, T H E I R किसके लिए आता है? दे के पोजीशन के लिए। दे, दैम, दे कौन सी हो गई? Subjective form, them objective, their possessive, possessive pronoun plural के लिए, राइट। तो यहाँ किसी के डिपार्चर की बात पहले हुई है जिसके लिए ये बोल रहा है कि उसको कोई सॉरी नहीं था उनके डिपार्चर के लिए, राइट। तो यहाँ पर ये सेंटेंस अपने आप में किसी ना किसी सेंटेंस से जुड़ा हुआ है, राइट। तो सी से हम स्टार्ट नहीं कर सकते, हमारे पास एक ही ऑप्शन है जिससे हम स्टार्ट करते हैं, वो है बी, ए। वो क्या है? ए। क्लियर? ये 21 की शिफ्ट का, सेकंड शिफ्ट का बहुत ही टफ क्वेश्चंस बच्चों ने बताया मुझे, तो मैंने कहा चलो सबसे पहले टफ को ही करेंगे, ठीक है। अब देखो ए में, ए से हमने स्टार्ट किया, it was the night before the day fixed for his coronation. ये क्या था? ये वो नाइट थी जो फिक्स की, जो फिक्स किया गया था दिन उसके कोरोनेशन के लिए, उसके राज्याभिषेक के लिए। कोरोन, कोरोन मतलब क्राउन, क्राउन पहनाना, कोरोनेशन जो एक सेरेमनी होती है राज्याभिषेक की, ठीक है। At the young king was sitting alone in his beautiful chamber. और जो यंग किंग है, जो हमारा नाउन है, ठीक है, वो अपने चैम्बर में, ब्यूटीफुल चैम्बर में अकेला बैठा हुआ था।
क्लियर? यहाँ एक और इंटरेस्टिंग चीज बताना चाहूंगी, कोरोनेशन से, कोरोना, कोरोना आप सभी जानते हैं, अभी <laughs> रिसेंटली बहुत फैला था, ठीक है, कोविड नाइनटीन। तो कोरोना, कोरोना वायरस का नाम भी कोरोनेशन, जो क्राउन से है। क्यों? क्योंकि कोरोना वायरस भी क्राउन शेप का है, क्राउन की जो शेप होती है ना वैसी ही शेप का था, इसीलिए इसका नाम कोरोना रखा गया। ये देखो रूट वर्ड मेथड की ब्यूटी है ये, समझ में आया कोरोना नाम क्यों रखा? और भी तो कोई नाम रख सकते थे ना, वो इसलिए लिखा क्योंकि उसके जो वायरस है उसकी शेप जो थी वो कैसी थी, क्राउन शेप थी। क्लियर? अब आगे चलते हैं। तो यहां से पता चल रहा है कि ए से हम स्टार्ट करेंगे। इट इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, कोरोनेशन फिक्स करने की बात की है, यंग किंग को इंट्रोड्यूस करवाया है, तो स्टार्टिंग सेंटेंस क्या हो गया, ए। ठीक है, अब यहां पर, यहां ध्यान देना, यहां पर, यहां ए के बाद सी आया है, यहां ए के बाद डी आया है। अगर वापस हम सी को लेते हैं ए के बाद, तो ये जो डिपार्चर है उसके बारे में तो कुछ बात ही नहीं हुई है, नहीं हुई है ना, तो इसका मतलब ए के बाद में सी नहीं आ सकता। अब ए के बाद सी नहीं आ सकता, सी से स्टार्ट नहीं हो सकता, तो एक ही चॉइस बचती है और वो चॉइस है बी। राइट आंसर हो गया ए डी सी बी। ये है वो स्मार्ट तरीका, वो फास्ट तरीका जो आपको एक्यूरेसी भी देता है, कॉन्फिडेंस देता है एग्जाम में jumbled को सॉल्व करने का। और इसी तरीके से मैंने अपनी जो jumbled की जो क्लासेस हैं उसमें ये सारे मेथड्स बताए हैं कि किस तरह आपको एलिमिनेट करके राइट आंसर पे जाना है, कैसे लिंक्स को फाइंड करना है। और मेरी जो बुक है jumbled की, ठीक है, ये jumbled की जो मेरी बुक है इसमें भी मैंने सारे स्टेप्स में बारह सौ जम्बल्स को सॉल्व विद डिटेल सॉल्यूशन से सॉल्व करवा के दिया है, इसमें भी आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब आगे चलो, अब इसको मैं पूरा बताती हूँ आपको। ए से स्टार्ट हो गया, डी में देखो हिज कॉर्टियर्स, हिज कॉर्टियर्स किसके कॉर्टियर? किंग के। Had all taken their leave, उन्होंने क्या ले ली थी? लीव ले ली थी उससे, मतलब कि हाँ हम जाए। अब ये देयर लीव है ना मेरे बच्चे, यही आया देयर डिपार्चर के लिए। गॉट माय पॉइंट कि वो चले गए ना, तो उसी के लिए, उनके जाने के लिए देयर डिपार्चर आया है, यानी जो डी है वो पहले आएगा और सी उसके बाद में आना चाहिए। क्लियर? बोइंग, बोइंग मतलब झुकना, ठीक है, बो का मतलब धनुष होता है, बो मतलब किसी के सम्मान में झुकना होता है, बो यहाँ टाई लगाते हैं वो की तरह होता है, फ्लावर शेप इस तरह का, उसको भी बो बोलते हैं। वो अपने सिर को झुकाते हुए हेड्स टू द ग्राउंड, नीचे झुकते हुए चले गए। According to the ceremonies ceremonious usage of the day and had retired to the great hall of the palace to receive a few last lessons from the professor of etiquette, there being some of them who had still quite natural manners, which in a courtier is, I need hardly say, a very grave offence. अब देखो, इसका मतलब ये था कि अगले दिन उसका राज्याभिषेक होने वाला है और राज्याभिषेक जो भी उसके कोर्टियर्स हैं उनको एक कुछ लेसन्स सिखाए जाते हैं, उनको कुछ तरीके बताए जाते हैं कि राजा के साथ इस टाइम पे तुम्हें किस तरह से बिहेव करना है, क्या-क्या वो जो छोटे-छोटे से चीज़ें होती हैं वो करनी है, क्योंकि वो राजा है, मतलब इससे पहले वो राजा नहीं था, तो वो हो सकता है ना उन्हीं कोर्टियर्स के साथ खेलता होगा, इधर उधर घूमता होगा, तो हाँ भाई क्या है ये क्या है, इस तरह से करता होगा। लेकिन राजा हो गया तो आप उसके साथ में ऐसे नहीं कर सकते हो, आपको कुछ एटिकेट्स होने चाहिए, कुछ तरीके होने चाहिए जो, अ, उनको सिखाए जाते हैं, राइट। वो कुछ लेसन्स थे जो उनको देने थे, और कुछ जो, अ, क्वाइट नेचुरल मैनर्स, मतलब नेचुरली कुछ इंसान की कुछ प्रवृत्ति होती है, कहीं भी कुछ भी बोल देना, कुछ, कुछ भी, अ, हंसी मजाक कर लेना जो उस सभा के अकॉर्डिंग, राजा के अकॉर्डिंग सही नहीं है, तो वो मैनर्स उसको सीखने होते हैं, ठीक है। अगर वो ऐसा नहीं सीखता है और अगर उसके अंदर ऐसे मैनर्स नहीं होते हैं तो वो एक नेच-, बहुत बड़ा अपराध हो जाता है। क्लियर? ये, ये बोलना चाह रहा है। तो ए के बाद में क्या आ गया, डी। अब वो चले गए। अब है the lad, lad मतलब जो यंग लड़का होता है उसके लिए आता है। For he was only a lad but 16 years of age, वो कितना था, सिर्फ 16 साल का बच्चा था। Was not sorry at their departure, जिसको कोई हार्डली फर्क पड़ा उनके डिपार्चर, उसको कोई नहीं था कि ठीक है चले गए तो जाने दो, ठीक है। And had flung himself back with a deep sigh of relief on the soft cushions of his embroidered couch, lying there wild eyed. देखो ये बोल रहा है कि जैसे वो गए तो फ्लंग मतलब एकदम झटके से आराम से रिलैक्स होके वो कुशन पे बैठ गया, आराम, आराम सांस ली उसने, साई ऑफ रिलीफ मतलब सुख सुख सांस ली कि हाँ ठीक है अब मैं अकेला हूँ। और फिर वो वहाँ पर आराम से लेटा हुआ था। वाइल्ड आई मतलब आंखें बहुत खुली है, open mouth like a brown woodland fawn. अब वो सोच रहा है कि जैसे कि एक फ़ोन, फ़ोन एक तरह का इमेजिनरी क्रिएचर होता है, ठीक है, जो रोमन मिथोलॉजी में भी बताते हैं इसके बारे में, जो जंगल में घूमता है, एक तरह का, जैसे उसकी पैर जो होते हैं वो गोट के पैर होते हैं और एक क्रिएचर, इमेजिनरी क्रिएचर होता है, ठीक है। और some young animals of the forest newly snared by the hunter. Snared का मतलब होता है जाल, जो जाल होता है ना, जाल में फंसा लेने के लिए आता है स्नेयर। जैसे जो यंग एनिमल्स बर्ड्स होते हैं, जिसको बेचारे को पहले कभी, जैसे कोई छोटा बच्चा है, यंग है, वो पहली बार किसी जाल में फंसा है, उसको पता ही नहीं होता क्या है, तो वो बहुत ऐसे ऐसे घबराता है, डरता है, क्लियर। तो वो ऐसे सोच रहा है कि मैं तो एक फ़ोन हूँ और किसी जो, अ, हंटर्स ने मुझे कोई जाल में जैसे कोई फंसा लिया है, ठीक है। हंटर्स वो किसको मान रहा है, जो उसके चारों तरफ लोग हैं। समझे इसको, सेंस क्या है कि भाई 16 इयर्स का लड़का है, उसको राजा बनने और इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, उसको लग रहा है कि उसको ज़बरदस्ती जाल में फंसा करके और उसको राजा बनाया जा रहा है, और जो उसके साथ ये सारी चीज़ें कर रहे हैं उनको वो हंटर्स समझ रहा है, शिकारी, क्लियर। तो डी के बाद आया सी, एंड अब इसको आगे बढ़ा रहा है, it was the hunters who had find found him coming upon him almost by chance as bare limbed and pipe in hand, and he was flo-, following the flock of the poor goat herd who had brought him up and whose son he had always fancied himself to be. अब ये क्या बोलना चाह रहा है कि वो उसको ऐसा लग रहा है कि वो जो हंटर है ना, उसने वो उसको उसने जाल में फंसा लिया है और वो खुद को ऐसा इमेजिन कर रहा है कि भी मैं तो खुद जो एक बकरियों का एक झुंड है, उस बकरियों के झुंड में जिसने उसको क्या किया है, पैदा मतलब ब्रॉटअप किया है, मतलब जिसको पाला पोसा है उन्होंने, और जिसका वो सन हमेशा बनना चाहता था, ठीक है। इस तरह से खुद को इमेजिन कर रहा है कि यार ये क्या राजा वाजा, मैं तो खुला एक बच्चे की तरह घूम रहा हूँ, गोट जो झुंड है मान लो बकरियों का, उसी में एक झुंड में एक बच्चा भी है जो उनके साथ साथ घूम रहा है आराम से, इसको किसी दुन-, दुनिया की कुछ भी चिंता नहीं है, आराम से रिलैक्स घूम रहा है, और इन लोगों ने मुझे फंसा के और क्या बना दिया, यहाँ पर ले, ले आए हैं, राइट, राजा बनाने के लिए। तो वो सारी चीज़ें उसके माइंड में चल रही होती है, क्लियर। तो यहाँ आपको क्या करना था, हिंट देखना था, ए और सी से स्टार्ट है, सी से हो नहीं सकता क्योंकि वो फॉलोइंग मतलब उससे पहले कोई ना कोई सेंटेंस आना चाहिए, ठीक है। तो सी से स्टार्ट नहीं हो सकता, ए से स्टार्ट होगा। ए में इट आया है और इट क्या होता है, एक इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट होता है, जनरली किसी सेंटेंस को स्टार्ट करता है, ठीक है। फिर उसके में इसने किंग को इंट्रोड्यूस करवाया, डी में फिर उसके बारे में बताया कि वो चले जाते हैं, फिर वो चले जाने का लिंक सी में दिया there departure, फिर वो लास्ट में क्या आ गया बी। इसलिए सीक्वेंस क्या बनी, ए डी सी बी। तो बच्चे बिल्कुल भी नहीं घबराना था, स्मार्टनेस से करते तो बहुत इजीली हो जाता, ठीक है। अब कोरोना का ओरिजिन आपने देखा, कोरोनेशन से आपको मजा आया होगा, इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। वैसे ही ये सारे रूट्स की क्लासेस डेली एक घंटे, डेली एक क्लास एक क्लास अपलोड होती है नियॉन के यूट्यूब चैनल पे, जिसमें मैं डेली एक रूट करवाती हूँ। 10-15 मिनट की वीडियो होती है, आपको ज़रूर देखनी चाहिए। रेगुलर देखेंगे, आपका जो रूट वर्ड्स का, वोकैब का नॉलेज बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। और सैटरडे को मेरी 11 बजे लाइव क्लास भी है, जिसमें मैं शुरू से AVATAR को पढ़ा रही हूँ, आप उसको भी ज्वाइन करें। क्लियर है? AVATAR के बारे में आप जानते ही है, CGL PRE की वो क्या मैच कर लेना बच्चे। बच्चे बोले थे मैम एमटीएस की आई है, CGL PRE की भी सारी वो कैब AVATAR से आई है, मैच कर लेना। और मैं, मैं भी मैच करा रही हूँ कम्युनिटी पोस्ट पे, टेलीग्राम पे रेगुलर आ रही है पोस्ट और आगे भी आ जाएँगी, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। अब क्या हुआ इसमें, ये मेनली जैसे बैंक में आता है इस तरह का, बच्चों ने देखा मैम इसमें तो 5 आ गए, 5 वाले तो आते ही नहीं है SSC में। अरे मेरे बच्चे 5 क्या आ गए, ये डी तो सब में सेम है ना, डी को तो फिक्स मानो, 4 ही तो हैं, आधे बच्चे तो इसको देख के घबरा जाते हैं, ठीक है। तो माइंड में कुछ सोच कर मत चलो कि ऐसा ही होगा, ऐसा ही चाहिए, नहीं। कैसा भी आए, कैसा भी क्वेश्चन आए, कितना भी लेंदी हो, कितना बड़ा, कितना छोटा, कुछ मैटर नहीं करता, मैं कर दूंगा। मेरे पास सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, मेरे पास नियॉन अप्रोच है, मैम के दिए हुए सारे वो मेथड्स हैं जो jumbled को सॉल्व करने के लिए आने चाहिए, वो सारे वेपन्स हैं आपके पास। तो डरना किस बात का है, डरना नहीं है, करना है, ठीक है। ये देखो डी फिक्स है, डी से स्टार्ट होगा, क्लियर, डी फिक्स है। The Dead Sea is one of the saltiest bodies. Dead Sea जिसको salt lake बोल रहे हैं हम. The Dead Sea is one of the saltiest bodies of water on the planet with about 10 times the salt content of typical salt water. ठीक है, तो Dead Sea है वो जो क्या है, one of the saltiest body है जो प्लेनेट पे, जिसमें 10 गुना, दस टेन टाइम सॉल्ट कंटेंट है, जितना मतलब नॉर्मली होता है उससे 10 गुना ज्यादा, ठीक है, 10 टाइम्स, राइट। तो डी से स्टार्ट हो रहा है, सभी ऑप्शन डी से स्टार्ट हो रहे हैं। आगे देखो, अब ये बोल रहा है कि ऐसा क्यों है, इसमें 10 गुना ज्यादा क्यों। ये जो बोल रहा है दिस इज बिकॉज, ये क्या बताना चाह रहा है, ये डी में दिए हुए सेंटेंस को आगे समझाना चाहता है कि ऐसा क्यों। तो डी के बाद आएगा E. This is because water flows into the Dead Sea from a single primary tributary, the Jordan River. कि सिंगल प्राइमरी ट्रिब्यूटरी एक ही रिवर से वो, वो पानी जो रिवर है वो एक ही रिवर का पानी आता है, इसलिए वो जो सॉल्ट कंटेंट, कंटेंट है वो ज्यादा है। क्लियर? तो डी के बाद ई आएगा, ऐसा दो ऑप्शंस हैं।
ठीक है, अब आगे चलते हैं। अब वो एक से आता है, फिर क्या होता है, it is then unable to exit the lake and is forced to evaporate. अब उसको एग्जिट होने की तो जगह ही नहीं मिल रही है, ठीक है, लेक है वहाँ पानी इकट्ठा हो गया, अब एग्जिट की जगह नहीं है, एक साइड से पानी आ रहा है रिवर में, रिवर एक रिवर का पानी आ रहा है, एग्जिट की जगह नहीं है, तो क्या हो रहा है, वो पानी वहाँ पर क्या हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है। तो ई के बाद आया सी, ठीक है, अब वो इवेपोरेट होना पड़ेगा उसको। इवेपोरेट की बात सी में की है और इवेपोरेट की बात ए में की है। जब कोई दो वर्ड किसी दो सेंटेंस में, ठीक है, जैसे एक ही वर्ड है इवेपोरेट, वो किन्हीं दो सेंटेंस में कॉमन आता है, तो जनरली उन दोनों सेंटेंसेस को साथ में यूज किया जाता है। जनरली उन दोनों सेंटेंसेस को साथ में यूज किया जाता है, यानी सी के बाद में क्या आएगा, A. Because of reason scorching heat and aridity, a considerable amount of water, मतलब एक बहुत अच्छा अमाउंट ऑफ वाटर क्या होता है, इवेपोरेट। अब पानी इवेपोरेट हो गया, ठीक है, वेपर बन के उड़ गया, तो क्या होगा उसका result, as a result the salt and other minerals become increasingly concentrated. उसका रिजल्ट ये होता है कि सोल्ट और दूसरे मिनरल्स क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो लास्ट में आ गया बी। ये तो पूरा हो गया समझाना। अब इसको आपको एग्जाम में कैसे करना था, ठीक है, as a result the salt, last में कंक्लूड किया है, एज अ रिजल्ट है, सो है, दस है, देयरफॉर है, इन द एंड है, एट लास्ट है, ये क्या होते हैं जनरली लास्ट में आते हैं, ठीक है। In the beginning, once upon a time, ये स्टार्टिंग में आते हैं। तो बी लास्ट में आएगा, बी लास्ट में दो ही ऑप्शन में था, ठीक है। डी में जो स्टेटमेंट दिया है उसको ई में समझाया है कि ऐसा क्यों है, वहाँ पर सोल्ट टेन टाइम्स क्यों है। तो डी के बाद में ई आएगा, ये लिंक मिला आपको, डी ई नियॉन लिंक मिल गया, ठीक है। बी लास्ट में आएगा, ये आपको एक हिंट मिल गई, बी लास्ट में आएगा। दूसरा सी ए, सी में इवेपोरेट और ए में भी इवेपोरेट, तो सी ए भी क्या बन गया, नियॉन लिंक बन गया, राइट। इसलिए आंसर क्या हो गया, D E C A B. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब यहाँ देखो, सबसे पहले देखना ए बी सी डी चारों से ही स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। अब चलते हैं, on receiving this great honour, on receiving this great honour, यानी दिस ग्रेट ऑनर यानी पहले किसी ऑनर की बात हुई है, उसी के लिए दिस ग्रेट ऑनर आएगा, तो यहाँ से बी से स्टार्ट नहीं कर सकते, ठीक है।
In 1944 he was honoured. तो ही जो प्रोनाउन है वो किसी नाउन के लिए आएगा, तो पहले पॉसिबल यही है कि हम उस नाउन को ढूंढे, तो ए से भी स्टार्ट नहीं होगा। फिर बोल रहा है द नेक्स्ट ईयर, अब कोई ईयर को बोला है, फिर उसके बाद नेक्स्ट ईयर, उसके बाद का बोला है, और ही एंड his full fellow, यानी कि कोई ना कोई नाउन है जिसके लिए ही आ रहा है और फिर हिज आ रहा है, तो डी से भी स्टार्ट नहीं होगा। मैंने आपको क्लासेस में भी बताया है, बुक में भी लिख कर दिया है कि जनरली किसी पैराग्राफ को नाउन स्टार्ट करता है, जनरली प्रॉपर नाउन या कॉमन नाउन पैराग्राफ को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ प्रॉपर नाउन क्या है, कौन है, फ्लेमिंग। कौन है, फ्लेमिंग। तो स्टार्ट किससे होगा, सी से। सी से स्टार्ट करने का एक ही ऑप्शन दिया और वही आपका आंसर है। Fleming because sorry Fleming became famous overnight. Fleming एक रात में फेमस हो गया and was regarded as one of the most distinguished scientist of his time. क्या मतलब ऐसा साइंटिस्ट जो दूसरों से बहुत अलग, बहुत रिगार्ड मिल रहा है उसको, सी से स्टार्ट किया। फिर बोल रहा है in 1944 he was honoured by King George six with a knighthood and became Sir Alexander Fleming. अब बोल रहा है कि उन्नीस सौ, 1944 में उसको सम्मान दिया गया किसके द्वारा, किंग जॉर्ज फर्स्ट के द्वारा, विद अ नाइटहुड। नाइटहुड का सम्मान देते थे, ठीक है। और एक वर्ड भी इससे, इसका एक वर्ड का ओरिजिन भी है यहाँ से, वो वर्ड है एकोलेड, ठीक है, एकोलेड। ये मैंने अभी लाइव क्लास में भी कराया था कि जब नाइटहुड का सम्मान देते थे तो क्या करते थे कि जैसे आने या अकोलेड आपको पता हो कोई रिवॉर्ड के लिए यूज करते हैं, ठीक है, किसी को कोई रिवॉर्ड देना, किसी प्रेज करना, रिवॉर्ड देना, राइट। तो वो क्या करते हैं कि जैसे दे रहे हैं तो एक हाथ से गले लगाया, ठीक है, और फिर जैसे जो स्वॉर्ड होती थी तो स्वॉर्ड को उसके कॉलम मतलब यहाँ इस तरह से टैप टैप करते थे, ठीक है। यहाँ पर रूट क्या है, ए सी मतलब टू, और कॉलेड जो कॉलम से बना है जिसका मतलब होता है नेक। क्या है, नेक, यानी कि वो नेक पे यहाँ उसको इस तरह से टैप टैप करते थे, क्लियर। वहीं से क्या बना, एकोलेड। कॉलर जो हम, हमारी जो कॉलर होती है शर्ट की, वहां भी कॉलर जो रूट है वो नेक ही है। कॉलम का मतलब क्या है, नेक, ठीक है। इंटरेस्टिंग है, बहुत इंटरेस्टिंग है, रूट वर्ड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। हाँ, अब आगे चलते हैं, वापस आते हैं रूट वर्ड पे चले जा रहे हैं हम, वापस आते हैं jumbled पे, ठीक है। सी से स्टार्ट किया, अब ये बोल रहा है कि उसको नाइटहुड का ऑनर मिला और फिर वो क्या बन गया, सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, यानी सी के बाद आया ए। अब देखो नाइनटीन नाइनटी, 1944 की बात हुई है ए में, फिर डी में बोला है द नेक्स्ट ईयर, कि कौन सा नेक्स्ट ईयर, इसके बाद, ठीक है। वो और उसका fellow bacteriologist who combined effort, whose combined efforts had led to the great discovery were honoured with the joint Nobel Prize, ठीक है। अब 1944 में ऐसा हुआ, फिर द नेक्स्ट ईयर किसको बेस मान रहा है, 1944, तो ए के बाद में क्या आ जाएगा, डी। उसको और उसके फेलो बैक्टीरियोलॉजिस्ट को जिन कंबाइंड एफर्ट से उनको क्या ग्रेट डिस्कवरी के बाद उनको क्या मिला, Nobel Prize, right. On receiving this great honour, अब समझो on receiving this great honour, तो कौन सा ग्रेट ऑनर की बात हो रही है यहां पर, ग्रेट ऑनर कौन सा है, जो नोबेल प्राइज वाली बात। तो लास्ट में क्या आ जाएगा, बी। सो करेक्ट सीक्वेंस क्या बन गई, सी ए डी पी। ये तो मैं आपको एक एक लाइन बोल के पढ़ के समझा रही हूँ। एग्जाम की जो अप्रोच है वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है कि सबसे पहले आपको जो स्टार्टिंग वाला सेंटेंस है वो देखना है। तो यहाँ दिस ग्रेट ऑनर था, यानी पहले किसी ऑनर की बात होगी, ठीक है। यहाँ नेक्स्ट ईयर इससे रिलेटेड है, यहाँ ही आया है यानी कोई नाउन आएगा पहले। तो इस तर-, इस तरीके से आपको राइट आंसर पे जाना था। सिर्फ आपको ये पता चलता कि सी से स्टार्ट हो रहा है तो भी आप आंसर कर सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो इसमें 5 वाला है, बच्चे बिल्कुल सही है। और मैम इसमें 5 आया और इसमें देखो मैम सारे एक नहीं है। हाँ बच्चे सारे तो एक नहीं है, हाँ लेकिन ज्यादा एक ही है। 3 बी से स्टार्ट हो रहा है, एक डी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अब देखो शी डिसाइडेड, she pronoun है तो पहले उसका नाउन देख लेते हैं। ये भी शी है यहाँ पर। अब यहाँ शी से यानी ए और सी से तो स्टार्ट भी नहीं हो रहा, या तो डी से स्टार्ट हो रहा है या बी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। Karen went on to the swing, the swing, the swing, ध्यान से देखेंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आपका jumbled का। द क्या होता है, डेफिनेट आर्टिकल। द क्या होता है स्टूडेंट, डेफिनेट आर्टिकल, राइट। अ और एन क्या होते हैं, इंडेफिनेट आर्टिकल। अ और एन क्या है, इंडेफिनेट आर्टिकल। जब हम किसी चीज के बारे में पहली बार बात करते हैं, पहली बार जब हम किसी चीज को इंट्रोड्यूस कराते हैं तो उसके लिए क्या लेते हैं, ए या एन। फिर उसके बारे में आगे दोबारा बात करते हैं तब क्या लेते हैं, द। क्लियर, समझ में आया? तो यहां देखो सी में उसने अ स्विंग बोला है। She discovered a swing constructed of the tree branches behind a large bush. Clear? फिर वो उसने एक स्विंग को देखा जो कि लकड़ी वहां पर बना हुआ था ट्री ब्रांचेस से लार्ज बुश के पीछे, फिर वो उस स्विंग की तरफ गई।
पहले इस स्विंग को इंट्रोड्यूस करवाया है, अ स्विंग, फिर उसकी तरफ उस स्विंग के पास जाने के लिए क्या आया है, द स्विंग। यानी क्या पता चला कि सी पहले आएगा और डी बाद में आएगा। सी डी नियॉन लिंक है, राइट, सी डी नियॉन लिंक है तो डी से तो स्टार्ट नहीं हो सकता। सी डी नियॉन लिंक है, ऐसा एक ही ऑप्शन है जिसमें सी डी दिया हुआ है, वही आपका आंसर। और चेक करते हैं, अब डी से स्टार्ट नहीं हो सकता तो स्टार्ट किससे होगा, बी से ही होगा। कर, करेन जो है टू स्ट्रोल, स्ट्रोल मतलब रिलैक्स वे में, जब आप रिलैक्स वे में घूमते हो। Stroll in a lovely garden full of tulips and butterfly, वो जाती है घूमने किसी लवली गार्डन में जिसमें ट्यूलिप्स है, बटरफ्लाई है, बी, ठीक है। द स्मॉल गर्ल, फिर अब यहाँ पर स्मॉल गर्ल, स्मॉल गर्ल कौन है, Karen. Adored the outdoors and relished, relished मतलब एंजॉय करना, द ब्रीज, हवा जो है ब्लोइंग थ्रू हर हेयर। तो बी के बाद में क्या आया, E. She dash from one side to, एक साइड से इधर एकदम सडनली जाना, डैश होता है। Taking care not to destroy the lovely flowers in the garden, वो एक साइड से दूसरी साइड जा रही थी और ये ध्यान रख रही थी कि भाई फ्लावर डिस्ट्रॉय नहीं हो जाए, ठीक है, ए क्लियर। देन शी डिस्कवर्ड, अब वो एक तरफ से दूसरी तरफ इधर उधर घूम रही थी, तभी उसने क्या किया, डिस्कवर किया, है ना। एक आदमी यहाँ बैठा है और गार्डन में कहीं इधर उधर कोई झूला है, तो बैठा बैठा क्या वो झू-, झूले को डिस्कवर कर लेगा? नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, है ना। तो उसने क्या किया, वो इधर उधर जा रही थी, इधर इधर उधर, तो उसने खोज लिया। तो ए और सी, ए सी भी क्या बन गया, नियॉन लिंक बन गया। सी में उसने झूले को खोज निकाला और डी में वो झूला झूलने लग गई। तो ए सी डी नियॉन लिंक है, ए सी नियॉन लिंक है, सीक्वेंस बी से स्टार्ट होनी है, तो बच्चे एक ही आंसर है और वो है बी। मजा आया? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब देखो इसमें भी चारों ऑप्शन से स्टार्ट कर रहा है। और एक मजे की बात बताऊं, जो चारों से स्टार्ट करता है ना वो सबसे इजी होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसमें हम स्टार्टिंग वाले को ढूंढ लेते हैं ना, तो हमारा आंसर क्लियर, आंसर आ जाता है उसी टाइम। कैसे? अब देखो यहाँ बट है, बट से जनरली किसी भी पैराग्राफ को स्टार्ट नहीं करते हैं, ठीक है। Person belonging to these professions, these, ये मेरी बात गांठ बांध लेना बच्चे, jumbled में मेरे से बेटर चीजें कोई नहीं बता सकता, ठीक है। ये आप मेरा, अ, एरोगेंसी नहीं है, ये मेरा कॉन्फिडेंस है, क्योंकि मैंने सबसे पहले jumbled क्लोज टेस्ट को, अ, as a book, as a concept दिया था, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझना। दीज, दीज क्या है बच्चे, देखो दिस That, these और दोज, ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होते हैं। क्या होते हैं? Demonstrative pronoun. This is a car, ठीक है, this is a marker, right. और जब ये किसी नाउन के पहले आते हैं तब ये बन जाते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। क्या बनते हैं ये? डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, यानी किसी चीज की तरफ इशारा करते हैं, किसी नाउन के पहले आते हैं, उसके बारे में बताते हैं। पहले उसके बारे में बात होगी, फिर हम क्या यूज करते हैं? दिस, दैट, दीज और दोज, राइट। अब देखो, दीज प्रोफेशंस का मतलब है कि पहले प्रोफेशंस की बात हुई है, तो डी से भी स्टार्ट नहीं होगा। क्लियर? अब बी को पढ़ते हैं, the merchant for instance, merchant for example. For instance मतलब फॉर एग्जाम्पल, यानी पहले किसी स्टेटमेंट को बताया गया है, फिर इसको एग्जाम्पल से आगे समझा रहा है, तो यहां से भी स्टार्ट नहीं होगा। स्टार्ट किससे होगा? सी से। अभी अभी मैंने आपको एक चीज बताई थी, और वो चीज क्या थी? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है ये। एक चीज मैंने बताई थी, वो क्या थी कि प्रॉपर नाउन या कॉमन नाउन, कौन कौन से? प्रॉपर या कॉमन नाउन जनरली किसी भी पैराग्राफ को स्टार्ट करते हैं। तो यहां वो प्रॉपर नाउन कौन है? रस्किन, ठीक है। रस्किन यानी स्टार्ट किससे करेंगे? सी से। सी से स्टार्ट करने का एक ही ऑप्शन है, मैं आपको पूरा समझाऊंगी, ऐसा नहीं है कि सी से स्टार्ट करने का ऑप्शन है चलो भाई टाटा बाय बाय, नहीं, पूरा भी समझाऊंगी। रस्किन बिलीव्स, रस्किन बिलीव करता है that in every civilized society there exist five intellectual profession. पांच इंटेलेक्चुअल प्रोफेशंस है, नेमली द सोल्जर, नाम किस पहला दे रहा है सोल्जर, दूसरा प्रोफेशनल पास्टर, तीसरा फिजिशियन, चौथा लॉयर और पांचवा मर्चेंट। ठीक है, सी से स्टार्ट किया। अब यहां पर हमने किसको इंट्रोड्यूस करवाया? सी में किसको इंट्रोड्यूस करवाया? प्रोफेशंस को, profession, right. Persons belonging to these professions, कुछ आया समझ में? आया समझ में कि जिस प्रोफेशन की सी में बात हुई है उसी प्रोफेशन को आगे कहां बोला गया है? डी में, यानी लिंक क्या बना? सी डी। ठीक है, persons belonging to these professions are expected to perform their duty honestly. उनसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अपनी ड्यूटी ऑनेस्टली करे। ठीक है, अब यहां पर बोल रहा है but the questions that perturbs उसको ये बट का तो यहाँ कोई रोल ही नहीं है। अब ये बोल रहा है कि जो भी लोग हैं वो अपने प्रोफेशन को, अपनी ड्यूटी को अच्छे से करे, ठीक है। अब इसको एग्जाम्पल ले रहा है कि द मर्चेंट फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल जो मर्चेंट है मस्ट सप्लाई, उसको सप्लाई करना चाहिए perfect and pure things to the people, बिल्कुल परफेक्ट और प्योर चीजें लोगों को अप्लाई करना चाहिए, कोई भी उसमें बेईमानी नहीं करनी चाहिए। तो बी आ गया। अब बोल रहा है but, but the question that perturbs Ruskin's mind, लेकिन जो क्वेश्चन रस्किन के माइंड को परेशान कर रहा है is what social pressure can be exercise against a dishonest person, कि क्या सोशल प्रेशर जो है उसके ऊपर होना चाहिए अगेंस्ट किसके, एक बेईमान आदमी के। लास्ट में क्या आ जाएगा, ए। तो सीक्वेंस क्या बनी, C D B A. Smart तरीके से फास्ट कैसे करना था वो भी आपको बता दिया और उसको पूरा पढ़ के भी समझा दिया। आपको एग्जाम में स्मार्टनेस से नियॉन लिंक को फाइंड करते हुए आंसर करना है, ठीक है। अब ऐसे मत करने बैठ जाना ए बी सी डी, फिर देखा ए बी सी डी नहीं है, फिर बनाया ए सी डी बी, अरे ए सी डी बी नहीं है, ऐसे नहीं। ऑप्शंस को देखना है, ऑप्शंस कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, एक, एक के बाद कौन सा दूसरा लिंक है, क्या वो दो लिंक प्रॉपर है, फिर उनको पढ़ के देखना है और वो प्रॉपर है तो आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें क्या हो रहा है, डी से तो शुरू नहीं कर रहा, ए से भी शुरू नहीं कर रहा, या तो बी से स्टार्ट कर रहा है या सी से, या तो बी, या तो बी से या सी से, ठीक है। फॉर इंस्टेंस द कोर्ट्स, अब ये एग्जाम्पल दे रहा है तो एग्जाम्पल देने से पहले जरूरी है, क्या जरूरी है कि कोई इंट्रोडक्शन हो, कोई बात हो, किसी चीज को स्टार्ट किया जाए, किसी चीज को इंट्रोड्यूस कराया जाए, फिर ही तो एग्जाम्पल देंगे ना, ठीक है। तो स्टार्ट करवाया नहीं, उससे पहले एग्जाम्पल, तो स्टार्ट किससे होगा, सी से, सी से स्टार्ट हो गया। In recent years, while the courts have come out with strong orders on environmental issues, these have sometimes affected people's livelihoods adversely. ठीक है, ये बोल रहा है कि इन दिनों, इन सालों में जो कोर्ट्स हैं वो कुछ स्ट्रॉन्ग ऑर्डर्स किस पे, एनवायरमेंटल इश्यूज, जो एनवायरमेंटल को हमारे प्रभावित कर रहे हैं, ठीक है, उन वो समटाइम्स लोगों को एडवर्स विपरीत तरीके से प्रभावित करते हैं। कैसे करते हैं, देखो फॉर एग्जाम्पल, अब इसका एग्जाम्पल दे रहा है बी में, फॉर एग्जाम्पल फॉर इंस्टेंस, यानी सी के बाद क्या आया, बी, सी के बाद में बी, एक ही ऑप्शन में आंसर।
कोर्ट्स ने, अब यहाँ द कोर्ट्स था, यहाँ द कोर्ट्स है, क्या है ये? कॉमन फैक्टर। कोर्ट ने डायरेक्टेड किया किसको? Industries in residential, residential areas in Delhi to close down और shift out of the city. अब कोर्ट ने आदेश दिया कि जो भी इंडस्ट्रीज हैं जो रेजिडेंशियल एरिया में है वो शिफ्ट होनी चाहिए आउटसाइड द सिटी। यानी अब जो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर दीज प्रोफेशंस का दिया था ना बच्चे, वो एग्जाम्पल आपको कैच करना है। कैसे? बी में बोला है इंडस्ट्रीज और डी में बोला है दीज इंडस्ट्रीज, ठीक है, सेवरल ऑफ दीज इंडस्ट्रीज, समझ में आया? तो दीज इंडस्ट्रीज यहां किसके लिए आया है? बी वाली के लिए। तो बी और डी, बी डी क्या बन गए? नियॉन लिंक। बी डी क्या बन गया? नियॉन लिंक। बी में पहली बार डी इंडस्ट्रीज को इंट्रोड्यूस कराया और डी में उसको आगे बताया, ठीक है। Several of these industry were polluting, polluting the neighboring neighborhood and discharge from these industries were polluting the river Yamuna because they had been set up without following the rules. ठीक है, कोर्ट जो है यहाँ पर वो एनवायरमेंटल इश्यूज की वजह से ऑर्डर देता है। ऑर्डर में उसने एग्जाम्पल दिया कि वो कि इंडस्ट्रीज को बाहर सेट करो, क्योंकि वो जब बाहर सेट नहीं करते हैं, जब वो अंदर ही सेट होती है तो बहुत सारे पॉल्यूशन होता है उससे यमुना के अंदर, ठीक है, क्योंकि वो प्रॉपर रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं, राइट। तो सी बी लास्ट में यहाँ आया D. But while the court's action solve one problem it created another. लेकिन एक एक्शन हुआ जिसने एक प्रॉब्लम को तो सॉल्व कर दिया कि चलो इंडस्ट्रीज को बाहर कर दो, पॉल्यूशन नहीं होगा, ठीक है। इट क्रिएटेड अनदर, दूसरी क्रिएट कर हो जाती है क्या, and because of the closure many workers lost their job. अब इस तरह से जो इंडस्ट्रीज है वो बंद हो जाती है तो जो उसमें काम करने वाले जो एम्प्लॉयज हैं, जो वर्कर्स हैं, वो अपनी जॉब खो देते हैं। तो सीक्वेंस क्या बन गई? C B D A. Next, हाँ इसमें देखो या सी बी, अ, सी बी डी तीन से स्टार्ट कर रहा है, यानी ए से नहीं कर रहा। ए में वैसे भी सो आया है, तो अभी अभी हमने देखा था so, thus, therefore, at last, in the end, ये जनरली लास्ट में आते हैं, कंक्लूजन में आते हैं, ठीक है। डी से स्टार्ट नहीं होगा, बट इवन स्मॉल कंट्रीज, यानी कॉन्ट्राडिक्शन। बट क्या शो करता है? कॉन्ट्राडिक्शन, यानी पहले कोई स्टेटमेंट होगा उसी के लिए आगे बट उसको कॉन्ट्राडिक्ट करेगा, तो डी से भी स्टार्ट नहीं होगा।
अब बचता है B, the uniqueness of this nation. This, this, this याद आया? दिस नेशन यानी पहले किसी नेशन की बात हुई है उसी के लिए आगे दिस आएगा, यानी बी से भी स्टार्ट नहीं होगा। तो स्टार्ट करने का एक ही सेंटेंस बचता है, दैट इज सी। और एक चीज जो मैंने पहले भी बताई, अब दोबारा बता रही हूं, वो ही सेंटेंस जनरली पैराग्राफ को स्टार्ट करता है कौन? प्रॉपर नाउन या कॉमन नाउन, ठीक है। तो इंडिया क्या है? प्रॉपर नाउन है, स्टार्ट करेंगे C. India a very large country with many religions, many many cultures and many languages has been achieving success in all fields. India एक ऐसी कंट्री है, बहुत बड़ी कंट्री है जिसमें बहुत सारे रिलीजन्स हैं, बहुत सारे कल्चर्स हैं, बहुत सारी लैंग्वेजेस भी बोली जाती है और उसने सक्सेस अचीव किया बहुत सारे, बहुत सारे नहीं सारे फील्ड्स में। यानी स्टार्ट किससे हो गया? सी से। अब देखो सी से दो ऑप्शन स्टार्ट हो रहे हैं, एक में सी के बाद ए आया है, so the problems of India, so अभी तो कुछ कंक्लूजन नहीं है, लास्ट में आना चाहिए, ए नहीं आएगा। सी के बाद क्या आएगा? बी। क्यों? क्योंकि इंडिया क्या है? इंडिया है एक राष्ट्र, एक नेशन, और उसके लिए बी में बोला है the uniqueness of this nation. तो ये दिस नेशन कौन सा नेशन है? इंडिया। कौन सा नेशन है? India. The uniqueness of this nation lies in its unity in diversity. हमारी डाइवर्सिटी है, लेकिन डाइवर्सिटी में भी हम क्या है? एक है, एकता है। Due to which there are problems here and there at times. उसके, उसकी वजह से थोड़ी प्रॉब्लम है, लेकिन हम एक हैं। सी के बाद क्या आ गया? बी। सी के बाद में बी एक ही ऑप्शन में है, वही आपका आंसर। क्लियर? आगे देख लो। बट ये प्रॉब्लम्स की बात हुई, बट ये क्योंकि प्रॉब्लम्स क्यों है? बड़ी है कंट्री, अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग कल्चर के, अलग-अलग लैंग्वेज बोल रहे हैं। लेकिन स्मॉल कंट्रीज भी होती है ना, जब स्मॉल कंट्रीज हैं विद मोनोलिथिक सोसाइटी, मोनो मतलब सिंगल, मोनो किसके लिए आता है? सिंगल, लिथो मतलब स्टोन, मोनोलिथिक, uh, सोसाइटीज ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी यूज होता है। Have more problems than this second largest country. ये बोल रहा है कि बड़ा होना ही प्रॉब्लम नहीं है, छोटी कंट्री होती है, मोनोलिथिक सोसाइटी मतलब बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है, एक ही ऑर्गेनाइजेशन जो बहुत बड़ा है उसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है, है इसके इंडिया के कंपैरिजन में। तो बी के बाद में क्या आया? डी।
अब प्रॉब्लम्स की बात हुई यहाँ पर, फिर दोबारा प्रॉब्लम्स की बात हो रही है ए में। So so thus therefore at last कहाँ आते हैं? लास्ट में। So the problems of India should not be viewed. So India की प्रॉब्लम को कैसे नहीं देखा जाना चाहिए? एज द फेलियर, इसके फेलियर की तरह नहीं देखना है। तो लास्ट में आएगा ए। सीक्वेंस क्या बनेगी? C B D A. Exam में कैसे सॉल्व करना था? सी स्टैंड अलोन सेंटेंस है। जनरली प्रॉपर नाउन या कॉमन नाउन किसी सेंटेंस को स्टार्ट करते हैं। स्टैंड अलोन सेंटेंस वो सेंटेंस होता है जो अपने आप में इंडिविजुअल होता है, जो किसी सेंटेंस से पहले कनेक्टेड नहीं होता है। ठीक है, तो सी से स्टार्ट करने के दो ऑप्शन थे। ए में कंक्लूजन दे रहा है तो सी के बाद ए नहीं आएगा। सी के बाद क्या फिर एक ही ऑप्शन बचता है, सी के बाद आएगा बी। सी में इंडिया बोला था, बी में दिस नेशन आया था, तो ये सी बी लिंक हो गया। सी बी सी से स्टार्ट हो रहा है, बी लिंक है, एक ही ऑप्शन था और वही आपका आंसर था। ये तरीका था एग्जाम में स्मार्टनेस से सॉल्व करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट। अब देखो <clears throat> यहां पर ए बी सी डी चारों से ही स्टार्ट हो रहा है। अब देखो चारों में दिस इंटरेस्ट, कुछ पता चल रहा है? दिस इंटरेस्ट यानी पहले किसी इंटरेस्ट की बात हुई है, डी से स्टार्ट नहीं करेंगे। ठीक है, फिर आता है Mendel's simple laws of heredity, और सी में बोल रहा है ग्रेगर मेंडल। एक चीज को हमेशा ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है jumbled का। जब भी किसी भी इंसान को किसी पैराग्राफ में, जब हम किसी भी पैराग्राफ में किसी भी इंसान की, किसी ऑर्गेनाइजेशन की पहली बार बात करते हैं तो हम उसका फुल नेम लेते हैं। क्या यूज करते हैं? Full name. उसके बाद में उसका शॉर्ट नेम, क्योंकि पहले बार फुल नेम में हम उसको इंट्रोड्यूस करवा देंगे, देन आगे हम उसको शॉर्ट नेम से चलते रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ ग्रेगर मेंडल आया सी में और ए में आया मेंडल, यानी कि ए से ए पहले नहीं आएगा, ए सी के बाद ही आएगा, कहीं भी आए लेकिन सी के बाद आएगा, यानी ए से स्टार्ट नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर मेंडल आया है, यहाँ सी में ग्रेगर मेंडल आया, यहाँ ए बाद में है, सी पहले है। ठीक है, और इसमें और देखो यहाँ पर सी पहले है, ए बाद में है। ठीक है, यानी सी और बी, यानी दो ऑप्शंस हमने हटा दिए। क्लियर। अब आगे चलते हैं। इंटरेस्ट जो बोला गया है डी में, ठीक है, इंटरेस्ट किस में बोला गया है? डी में। ऐसा पहले इंटरेस्ट कहाँ बोला गया है वो हमें देखना है। आ जाओ, दिस इंटरेस्ट जो बोला गया है वो कहाँ है? With Charles Darwin's popularization of the concept of evolution. Evolution का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने। Man became interested in his biological origins and affiliations. Man क्या हो गया? इंटरेस्टेड हो गया उसके बायोलॉजिकल ओरिजिन्स में, इनमें। तो इंटरेस्टेड, ये जो इंटरेस्ट की बात हुई बी में, उसी के लिए आगे डी में यूज हुआ है this interest. Got my point? B में जिस इंटरेस्ट की बात हुई है उसी के लिए डी में दिस इंटरेस्ट आया है। तो यहां से लिंक क्या बन गया? बी डी नियॉन लिंक बना, और बी डी नियॉन लिंक एक ही ऑप्शन में है और वही आपका आंसर है। ठीक है, और आगे देख लेते हैं। B, this interest was centered on man's phylogenetic origins, starting with the work और हेरिडिटी। अब देखो सी में ग्रेगर मेंडल की बात हुई है, जो कि मेंडल का फुल नेम है। ए में मेंडल की मेंडल्स यानी शॉर्ट नेम में यूज हुआ है, यानी ए पहले आएगा, मैंने आपको बताया ये चीज, सॉरी सी पहले आएगा और ए बाद में आएगा। ध्यान रखिए, फुल नेम वाला पहले, शॉर्ट नेम बाद में। पैराग्राफ का ये जनरल कंस्ट्रक्शन का रूल होता है कि जब भी आप किसी भी इंसान के, ऑर्गेनाइजेशन के नाम बोलोगे तो पहले उसका फुल नेम बोलोगे, फिर आगे आप शॉर्ट नेम यूज करोगे। क्लियर? तो सी ए लिंक बन गया, बी डी नियॉन लिंक बन गया, आंसर क्या हो गया? B D C A. Clear? Next question number ninth. यही सेम कॉन्सेप्ट आपको यहां पर वीडियो को पॉज करके और ये कॉन्सेप्ट लगा के देखो, जो मैंने अभी फुल नेम वाला बताया, यहां पर भी इस क्वेश्चन में भी लग रहा है। अगर आप वो लगा देते हो, राइट आंसर पे जाते हो, आप इतना कॉन्फिडेंट फील करोगे। कमेंट करके आपको जरूर बताना है, ठीक है। अब देखो, इट इज ऑल्सो, ऑल्सो किसी सेंटेंस को ऐड करने, मतलब उसमें एडिशनल वे में उसको कुछ आर्ग्यूमेंट को जोड़ने के लिए काम आता है। यानी पहले कोई आर्ग्यूमेंट है उसको जोड़ा है, तो पहले यानी बी से स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखो बी से स्टार्ट नहीं करेंगे, यानी डी ऑप्शन हट गया। अब है through a subtle analysis Woolf A में, in Shakespeare sister Virginia Woolf. क्या समझ में आया? सी में दिया है फुल नेम और ए में दिया है शॉर्ट नेम।
ठीक है, इससे हमें क्या पता चला कि सी पहले आएगा और ए बाद में, तो ये वाला ऑप्शन भी हमने काट दिया। क्लियर? अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, या हम डी से स्टार्ट करें या सी से। फिर अगेन वही बात आती है, in Shakespeare sister Virginia Woolf, जो अपने आप में प्रॉपर नाउन है, कौन सा proper, explores the plight of women in society in England during the 15th and 16th centuries. ठीक है, और डी में है it is against the denial of education to the girl child and violence against women. तो जो प्रॉपर नाउन जहाँ पर इंट्रोड्यूस करवाया गया वर्जीनिया वुल्फ को, वो कौन सा है, सी है। तो जो सीक्वेंस है वो किससे स्टार्ट होनी चाहिए, सी से। सी में वर्जीनिया वुल्फ को बताया। फिर आगे through a subtle analysis, Woolf raises certain concern regarding discrimination against women in a male-dominating society. Discrimination मतलब भेदभाव। भेदभाव कैसा हो सकता है? एज के बेस पे हो सकता है, रेस के बेस पे हो सकता है, सेक्सुअल हो सकता है, एज डिस्क्रिमिनेशन, सेक्सुअल डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है। तो इस तरह से <clears throat> यूज कर सकते हैं। डिस्क्रिमिनेशन के आगे हम बात करें तो डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट समबडी होता है जनरली, तो डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट विमेन हो गया, भेदभाव, ठीक है। <clears throat> रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, ये कोलोकेशन होते हैं, एज है, रेशियल है, सेक्स, सेक्सुअल है, ये क्या है, कोलोकेशन है। तो सी से स्टार्ट किया, सी के बाद में क्या आया, ए, राइट। और it is against the denial of education to the girl child, ये आ गया। और इट इज ऑल्सो अगेंस्ट, एक और चीज ध्यान से समझो, अभी बता रही हूँ। सी से स्टार्ट होगा, सी के बाद में आया ए, इट इज अगेंस्ट, डी में क्या बोला है, इट इज अगेंस्ट, बी में बोला है इट इज ऑल्सो अगेंस्ट। क्या पता चला इससे, क्या समझ में आया? ये चीज आपको क्लोज टेस्ट में भी बहुत हेल्प करेगी। क्या समझ में आया? इट इज अगेंस्ट है डी में, फिर उसी का सपोर्टिव आर्ग्यूमेंट क्या दिया है बी में, इट इज ऑल्सो अगेंस्ट, यानी डी के बाद में क्या आएगा, बी। डी के बाद में बी भी अगर आप देख लोगे तो ए ये छोड़ दो, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, एक ही ऑप्शन है जिसमें डी के बाद बी है और वही आपका आंसर है। मजा आ रहा है? अगर आप इस तरह से jumbled करोगे तो आपकी बहुत अच्छी एक्यूरेसी आ जाएगी और आप बहुत कॉन्फिडेंट फील करोगे। एग्जाम में अब जो कॉम्प्रिहेंशन है वो डिसाइडिंग हो चुका है। jumbled क्लोज टेस्ट पैसेज, ये इस पे जिसकी कमांड अच्छी होगी वही मेंस में लीड कर पाएगा, क्योंकि जो सिनोनिम है, एंटोनिम है या जो ग्रामर वाले पार्ट है वो एक लिमिट तक सब लोग कर लेते हैं। डिफरेंस क्रिएट होता है कॉम्प्रिहेंशन से। ठीक है, आगे चलो क्वेश्चन नंबर टेंथ, या तो सी से स्टार्ट कर रहा है या डी से स्टार्ट कर रहा है। ठीक है, The engagements were extremely challenging. The engagement, कौन सी इंगेजमेंट्स चैलेंजिंग होती, होती है, कौन सी एंगेजमेंट चैलेंजिंग होती थी पता ही नहीं। एंगेजमेंट सिर्फ वो अंगूठी पहनाना नहीं होता, दो कंट्री जब एक दूसरे से लड़ती है, फाइट करती है, उसके लिए भी एंगेजमेंट वर्ड आता है। तो डी से तो स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट किससे होगा? सी से। In February 1999, during the winter invasion, invasion मतलब attack, India and Pakistan signed the Lahore Declaration which was predicated on peace. 1999 के अंदर इंडिया और पाकिस्तान ने लाहौर डिक्लेरेशन जो एक शांति पर जो है वो साइन कर दिया था, यानी स्टार्ट हो गया सी से, ठीक है। अब यहाँ पर इन फरवरी 1999 एक टाइम गिवन है, क्या गिवन है? एक टाइम, राइट। अब बोल रहा है after a few months, after a few months किसके फ्यू मंथ्स बाद, कौन से फ्यू मंथ्स के बाद, किस किस टाइम को ले रहे हो आप फ्यू मंथ्स के लिए, वो टाइम है सी। इन फरवरी 1999, उसके कुछ दिनों बाद, यानी सी के बाद में क्या आएगा? ए, सी के बाद में ए आएगा, एक ही ऑप्शन है, आपका आंसर है। उसके कुछ दिनों बाद ही the two countries engaged in the Kargil war, उसके कुछ महीनों बाद ही वो कारगिल वॉर में इंगेज हो गई। Furthermore a number of, उसके और आगे number of violent wars were fought between India and Pakistan, उसके बाद भी बहुत सारी फाइटिंग हुई इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, यानी बी, राइट। द एंगेजमेंट्स, अब ये जो बोल रहा है ना द वायलेंट वॉर्स, दो कंट्री के आपस में जो लड़ाई है उसके लिए एंगेजमेंट, ये जो द एंगेजमेंट है वो किसके लिए है? इन लड़ाइयों के लिए, ठीक है। Were extremely challenging for the Indian army, ये जो लड़ाइयाँ आपस में हुई वो इंडियन आर्मी के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होती थी, क्योंकि वो कहाँ से रफ रोकी टेरेन जो एरिया है वहाँ से लड़ते थे। तो लास्ट में क्या आ जाएगा? डी। तो सीक्वेंस क्या बन गया? C A B D. Next, हाँ अब देखो यहाँ ए से स्टार्ट कर रहे हैं, सी से और डी से, ए सी डी। बहुत ही अच्छा सा हिंट आपको देखने को मिल रहा है अकॉर्डिंग टू होमर, ठीक है, जिसने इलियड लिखी, Homer, later on Homeric tales, पहले होमर के अनुसार और बाद में जो दूसरी टेल्स हैं उनके नॉन होमेरिक, राइट। तो ए और सी, ए सी नियॉन लिंक बना, ए सी क्या बना? नियॉन लिंक। फाइंड कर लो कहाँ है ए सी, यहाँ है क्या? नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ भी नहीं है, एक ही ऑप्शन में है, वही आपका आंसर है। ट्रॉय अगर आपने देखी हो, ठीक है, अब इसको समझो, डी से स्टार्ट करेंगे। Achilles in Greek mythology is the son of mortal Peleus, king of the Myrmidons and the Nereid Thetis. Thetis और पेलियस का बेटा था अकिलीज। ठीक है, अकिलीज हील एक ईडियम भी बनता है, आपको पता होगा, वीक पॉइंट या वल्नरेबल पॉइंट आता है। अकिलीज हील का ओरिजिन ये है कि अकिलीज जब छोटा था तब उसकी माँ थेटिस को ऐसे बोला गया था कि अगर इसको नदी के अंदर जो सिक्स रिवर है उसमें इसको पूरा डिबो दोगी, पूरा डिबो दोगी तो ये पूरा स्ट्रोंग हो जाएगा, इसको कोई नहीं मार पाएगा। तो उसकी माँ ने उस बच्चे को ऐसे उल्टा लटकाया, हील वाले पार्ट से पकड़ लिया, पूरा डिप कर दिया, तो पूरी बॉडी स्ट्रोंग हो गई, हील का पार्ट ही कमजोर रह गया। तो उसकी जो डेथ हुई थी वो हील पर ही एरो लगने से हुई थी, अदरवाइज उसको कोई नहीं मार सकता था। ठीक है, यहाँ से मैंने एक इडियम भी आपको करवा दिया, खुश हो जाओ। तो डी में बोला अकिलीज ग्रीक मिथोलॉजी में, मिथोलॉजी में सन था, स्टार्ट किया डी से। फिर बोला गया अकिलीज बहुत ही ब्रेव था, हैंडसम था और ग्रेटेस्ट वॉरियर था आर्मी का, एगेमेनन की आर्मी, आर्मी का जो ट्रोजन वॉर हुआ था। ठीक है, तो स्टार्ट किया डी से, डी के बाद आया बी। अब एक इंटरेस्टिंग सा हिंट है, ए में पेट्रोक्लूज की बात हुई है, फिर दोबारा बात सी में पेट्रोक्लूज की हुई है कि ए में बोला है कि होमर के अनुसार अकिलीज जो था वो किसके साथ बड़ा हुआ था, हिज मदर एट पथिया में वो बड़ा हुआ था अपने एक साथी, किसका कौन था उसका कजन बताते हैं जिसको पेट्रोक्लूज, क्या बताते हैं पेट्रोक्लूज। और दोबारा बोला है later on Homeric tale suggested that Patroclus was Achilles kinsman और लवर। होमर के अनुसार ऐसा था और बाद में वैसा था। तो डी बी ए सी, मजा आया, राइट आंसर बन गया बी। तो बच्चे बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको करवाए हैं jumbled के, यहाँ पर आगे चल के पूरे क्वेश्चंस भी करवाऊंगी। ठीक है, ये कुछ बच्चों को जो ज़्यादा टफ लग रहे थे वो हमने अभी देख लिया है, कुछ डिफरेंट पैटर्न के थे वो हमने देख लिया है। आप एग्जाम में जाने से पहले ये jumbled की प्लेलिस्ट ज़रूर देख के जाएं और AVATAR का जो डेली एक, अ, रूट वर्ड की क्लास है ये आपको देखनी चाहिए। धीरे धीरे करके आपकी वोकैब बहुत अच्छी हो जाएगी और ये हार्डली आपका दस मिनट लेती है। ठीक है, तो बच्चे AVATAR से बाहर कुछ भी नहीं।